Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ टैंग आइसक्रीम की रेसिपी। ये आइसक्रीम को बनाने के लिए हम सिर्फ टैंग पाउडर का यूज़ करेंगे। इसे बनाना इतना इजी है कि ये बच्चे भी बना सकते हैं और ये इंस्टेंट बनकर रेडी हो जाती है। कुछ भी ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये रेसिपी को बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। टैंग आइसक्रीम को बनाने के लिए हमें लेने होंगे ये मौसमी फ्लेवर का टैंग और दो गिलास पानी। तो आइसक्रीम बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन लेंगे और इसमें एक गिलास पानी डाल देंगे। अब हम इसमें फोर टेबल स्पून लगभग ये टैंग का पाउडर डाल देंगे। एक गिलास पानी के लिए फोर टेबल स्पून टैंग काफ़ी है। ये टैंग आपको इजली मार्केट में मिल जाएगी, कोई भी जनरल स्टोर से आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। और ये मार्केट में बहुत सारे फ्लेवर में अवेलेबल है, जैसे ये मैंगो में आता है, लेमन में आता है। मैंने यहाँ पे मौसम में फ्लेवर का यूज़ किया है, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी फ्लेवर का यूज़ कर सकते हैं। अब बस हो गया, इसे अब मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। पाउडर को अच्छे से पानी में मिला देना है। तो अब ये आइसक्रीम का मिक्सचर बनकर बिल्कुल रेडी है। अब हम आइसक्रीम मोल्ड लेंगे और इसमें सारे मिक्सचर को भर देंगे। पूरा नहीं भरना है, थोड़ा सा खाली छोड़ देना है। और अगर आपके पास आइसक्रीम मोल्ड नहीं है तो आप स्टील के ग्लास या कांच के ग्लास में आइसक्रीम जमा सकते हैं। अब हम सब में कैप लगा लेते हैं। अब इसे ओवरनाइट के लिए या सात आठ घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में रख देंगे ताकि ये उतने देर में अच्छे से जम जाए। तो ये देखिए, मैंने फ्रीज़र से निकाल लिया है और चार पाँच मिनट के लिए मैंने ऐसे ही छोड़ दिया है ताकि ये ईज़िली निकल जाए इसमें से। ये देखिए कितना ईज़िली आइसक्रीम निकल गया है।
तो ये हमारा टैंग आइसक्रीम बनकर बिल्कुल रेडी है। आप इसे इस समर में बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरा ये रेसिपी अच्छा लगा हो तो अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना एक्सपीरियंस मुझसे शेयर कीजिए। तब तक के लिए thank you for watching. मिलते हैं हमें नेक्स्ट वीडियो पे। Take care, bye bye.